हेलो विवर्स कैसे हैं आप सब उमेद करती हूँ के सब ठीक हूँगे और खदावन के फजल से मैं भी ठीक हूँ तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही जबर्दस और लाजवाब से टीन डे और चिकन का सालन बिल्कुल घर पे पड़ेवे समान से हम बनाएंगे और बहुत ही मज़ेदार बनेगा तो आप प्लीज मेरी वीडियो को पूरा देखिए और अगर वीडियो पसंद आए तो आप उसको लाइप शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जो बहला इकन का बटन है उसको जरूर प्रेस किया करें ताके मेरे हर आने वाली वीडियो का नोटिफकेशन आपको मिल सके तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं तो चलिए इस चीज देख लेते हैं कौन-कौन-सी है तो यह हमने लिये हैं एक किलो टींडे यह मैने इस तरह देखें इनको दो के खुष्ट करके और छील के यह रख लिया है अब भी मैं इसको काटूँगी अदा किलो मैंने चिकन ले ले लिया है और तीन मैने प्याज ल डाल सकते हैं, देड़ चमच मैंने रेड मिर्ची लिये, लाल मिर्ची लिये हैं, और आदा चमच मैंने हल्दी ले लिये, और देड़ चमच भरके ही मैंने सुखा धनिया ले लिये हैं, और बिर्कुल सादा मसाले हैं, जो घर पे आपके होते हैं, बहुत ही मज़ेदार सालन ह तो अभी तींडे काट लेते हैं, देखिए तींडे जो हैं इनको इस तरह हम काटेंगे, तीन तीन पीसिस के कर लेंगे, इसी तरह काट के फिर आप से मिलते हैं, तो यह मैंने हांडी को उपर रख लिया है, नेम आन करते हैं, इसमें ऐल डालेंगे, तकरीबन आदा कप ऐल हम करेंगे, यह रेखें, ओएल हमारा थोड़ा गरम हो चुका है, अब हम इसमें प्याज एड कर देंगे, आज हम मिट्टी के बरतन में बना रहे हैं, बहुत ही मज़े दार इसमें बनती हैं, तो यह देखिए, प्याज हमारे यह देखें, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, इसमें हम भूम लेंगे, ताके इसका तप्चापन खतम हो जए, तिकन हमारा अच्छ तरीके से भून गया है, कलर भी चेंज हो गया है, अब हम बाकी जी मसाले आड करेंगे, तो यह अदरक लसन, जो दो चमच मैने भर के लिए थे, यह आड कर देंगे, अदरक लसन में भी मैंने 1 मिनट भूम लिया है, आप यह तमाटर एड कर दूँगे, तमाटर के साथ इस ब्रश्मीज से घून लेगी, ए 2 मिनट भी हम ने भूम लिया है, नमक डाने लिए, ताके जल्दी हमारे तमाटर जो हैं हुगल है एचंच नमक, देढ़ छंच मिर्ची, जेढ़ देढ इसके साथ अच्छे तरीके से निसालों को गून लेंगे हमारा तक्डीबन गुन चुका है तमातक भी गल्डे है तो भी हम इसको और 3-4 मिनट गूनेंगे ताकि अच्छे तरीके से हमारा चिकन गल भी जाए और पक भी जाए मजबूत मेरा दिल है शाक दिनाल गावा तारीके अपने रब दी तारीके अपने रब दी ते हम्द मैं सुनावा मजबूत मेरा दिल है असमा न उते हो तू अच्छा मेरे खुदाया असमा न उते हो तू अच्छा मेरे खुदाया सब्द ते उते जाह हो वे जनाल तेरा मजबूत मेरा दिल है यह मेरा फेवरेट जगूर है बहुत ही जबरदस्त है और यह आपको हमेशा जो है इमान में और जएदा मजबूत करता है तो मैं हमेशा जब कुकिंग करती हूँ तो मैं किचन में यह गुन गुनाती रहती हूँ जबूर कोई भी यह और और भी बहुत सारे जबूर है जबूर तो सारे बहुत अच्छे हैं लेकिन मुझे यह बहुत अच्छा लगता है तो इसके साथ साथ हमारा चिकन भी यह देखें भूं गया है तो अब हम इसमें तीडे आड कर देंगे एक किलो हमने तीडे लिए थे और तीडे भूगो थी जबद्रस्ट बिद्कुल नरम वाले कच्छे तीडे हैं अच्छे प्रीपे से स्कोस को लाड़ों दी ताके सारा मसाला रिए इने भी लग जाए रेखिए यह सारा मैंने मिक्स कर दिया है और अब हम इसमें आदा ग्लास तक्रीबन पानी डालेंगे हरी सबजी में से पानी बहुत निकल जाता है लेकिन मैं इसमें आदा ग्लास पानी यूज कर रही हूं कि टीडे जयदा है तक अच्छे तरीके से गल जाए और हम इसकी थोड़ी सी ग्रेजी वाला सालन बनाएंगे बिल्कुल फुष्क नहीं बनाएंगे तो इसलिए मैंने इसमें आदा ग्लास पानी आपिया है अब हम इसको डखके बखने के लिए छोड़ देंगे जब तक के हमारे तींडे अच पानी को फुष्क करूंगी तो ये मैंने जो हरी मिर्ची ली थी पान से छे ये इसमे एड कर दूगी अगर पहले करती तो ये बिल्कुल गुल जाती है कभी रच्छी नहीं लगती तो अभी मैं इसको डखकन देके दुबारा से पकने करिए छोड़ूंगी मैं आपको हमारे कितने जबर्दस गल गए हैं लेकिन थूड़ा सामय और इसको पुपोने होगी है ये कंदे के तकरीबान चार से पांच मिनट और हो गए हैं और ये देखें हमारे जबर्दस सालना तीन डे चिकन बनके रडी हो गया है तो अब मैंने चुला बंद कर दिया है और अब तो हम इसको घिचा ओट करेंगि तो यह देखे, हमारे जबरदस से तीन डे चिकन बन के रेड़ि हो गया हैं, मैंने ने थोड़ी करेवी सालम माला के बनाया है जबर्दस ला जवाब हमारे पर यह देखें हमारे जबर्दस से टींडे चिकन बनके रेडी हो गया है अभी थोड़ा सा हम इसकी उपर दनिया से गार्णिश कर देंगे और हमारा मज़ेदार सा सालन जो है वो रेडी है और अगर आपको मेरी ये रेस्पी अच्छी लगी हो तो आप इसको लाइक शेर और सबस्क्राइब करें दुआओं में याद रखें मिलते हैं अगरी वीडियो में एक नई रेस्पी के साथ खुदा हापीस थैंक्स पूर वाचिंग